जारखंड के बेंगाबाद थानाक्षेत्र में मोतिलेदा गाउं के चमाटोली में मंगलवार देर रात 20-25 लोगों ने आरजेडी नेता कैलाश यादव और उनके साथी इंद्रलाल वर्मा पर हमला कर दिया। अपराधियों ने दोनों की लाठी डंडो से जमकर पिटाई की, जिस से वे गंभी रूप से घायल हो गए। इलाज के लिए धनबाद ले जाते वक्त कैलाश की रास्ते में ही मौत हो गई। जबकि घायल इंद्रलाल वर्मा का इलाज गिरीडी हमें चल रहा है। इंद्रलाल वर्मा प्रभारी मुखिया राजकुमार वर्मा के पिता बताए जा रहे हैं। दरसल, मंगलवार रात करीब 11 बजे केलाश यादव और इंद्रलाल वर्मा बाइक से घर जा रहे थे। इसी दौरान पहले से घात लगाकर बैठे अपराधियों ने उन पर हमला कर दिया और बुरी तरीके से उनकी पिताई कर दी। इस दौरान शोर और मदद के लिए आव जुट गई है। वहीं खबरों के मुताबिक एक और बात सामने आ रही है कि केलाश के भाई छोटू यादव ने हमलावरों की पहचान की है। उन्होंने पुलिस को इस संबंध में बयान देकर केस दर्ज कराया है। बताया गया कि जिनकी पहचान की गई है वे सभी फरार ह निउस्टेस्क